औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा डाटाबेस के एक नए लेक्चर के साथ आपके साथ हाजिर हैं। इससे पहले हम डाटाबेस के अंदर फ़ील्ड प्रॉपर्टीज़ की बात कर रहे थे। तो अज़ीज़ तलबा उसी बात को हम आगे जारी रखेंगे और हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि ये फ़ील्ड प्रॉपर्टीज़ किस तरीके से लागू की जा सकती हैं और इनको किस तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। तो अज़ीज़ तलबा हम सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट Access को स्टार्ट करते हैं। हमारे सिलेबस के अंदर माइक्रोसॉफ्ट Access 2000 है तो हमारे पास दूसरे वर्जन भी हैं, उनकी भी बात कर लेंगे। लेकिन फ़िलहाल हम माइक्रोसॉफ्ट Access 2000 की बात करते हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट Access 2000 को चला लेते हैं और यहाँ पे हम ब्लैंक डाटाबेस बनाते हैं बेटा। तो यहाँ पे ब्लैंक डाटाबेस की ऑप्शन मुंतखब करते हैं और डाटाबेस हम कहते हैं कि ये क्या है हमारे पास है। यहाँ पे हमारे पास टेस्ट डाटाबेस है, यहाँ फिर आपके पास क्या है, आपके पास हम फ़ील्ड प्रॉपर्टीज़ को चेक करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे हमने क्या कहा, फ़ील्ड प्रॉपर्टीज़ आपके पास है चेक डाटाबेस। यहाँ पे आपके पास हमने एक डाटाबेस बना लिया बेटा। इससे पहले हम क्या करते हैं कि आप बाकी चीज़ें स्टार्ट करें तो हम यहाँ पे एक टेबल बनाते हैं बेटा। टेबल बनाने का तरीकाकार हम पहले ही जानते हैं। तो जब भी टेबल बनाना हो तो ऑब्जेक्ट की लिस्ट में से हम क्या करते हैं, टेबल पर क्लिक करते हैं बेटा। यहाँ पे आपके पास आप ऑब्जेक्ट की लिस्ट है हमारे पास, उसके अंदर टेबल क्यूरी फॉर्म वगैरह लिखे हुए हैं बेटा। तो यहाँ पे हम क्या करना चाह रहे हैं, डिज़ाइन व्यू के ऑप्शन को इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे डिज़ाइन व्यू के ऑप्शन पर डबल क्लिक करेंगे बेटा। तो हमारे पास टेबल डिज़ाइन विंडो जाहिर होगी बेटा। ये जो टेबल डिज़ाइन विंडो है इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, अपना एक टेबल डिज़ाइन कर सकते हैं। तो हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक इसमें से फील्ड का इंतखाब करते हैं बेटा। तो हमने जो फील्ड्स हमें चाहिए तो उसके लिहाज से हम एक स्टूडेंट का टेबल बनाते हैं और उसके अंदर हम मुख्तलिफ फील्ड्स को शामिल करते हैं। तो एक स्टूडेंट के अंदर हमारे पास सबसे पहले जो चीज़ होती है वो उसका रोल नंबर होता है या उसकी आईडी होती है। तो हमने स्टूडेंट की आईडी ले लिया है। तो ये जो आईडी होती है बेटा वो हम जानते हैं कि यहाँ पे हम उसकी डाटा टाइप का इंतखाब करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास जो आईडी है वो कैसी है, नंबर किस्म की होती है बेटा। तो यहाँ पे हमारे पास नंबर डाटा टाइप का हमने इंतखाब कर लिया। डिस्क्रिप्शन ऑप्शनल होती है बेटा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके अलावा और हमारे पास जो फील्ड्स चाहिए होती हैं उसके अंदर उसकी यहाँ पे हमारे पास नेम्स हैं बेटा। तो स्टूडेंट का नेम जो होता है, तो यहाँ पे नेम जो होता है वो टेक्स्ट टाइप का होता है। उसका फादर नेम चाहिए तो यहाँ पे हम क्या कहते हैं, एफ नेम। तो जब भी हमारे पास यहाँ फिर हम क्या कहते हैं, फादर नेम बेटा। यहाँ पे हमने फादर नेम ले लिया। फादर नेम कैसा होता है बेटा, टेक्स्ट किस्म का होता है। अब हमारे पास मजीद हमारे पास क्या है, क्लास। क्लास जो है वो भी आपके पास टेक्स्ट किस्म की होती है। उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है वो हमने ले ली। डेट ऑफ बर्थ जो होती है वो असल में डेट एंड टाइम किस्म की होती है।
उसके अलावा हम मज़ीद लेना चाहें तो उसका सी एन आई सी कौन सा है? तो यहाँ पे सी एन आई सी जो होता है वो आपका टेक्स्ट किस्म का होता है। उसका एड्रेस लेना चाहें बेटा तो यहाँ पे हम एड्रेस ले लेते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक टेबल बना लिया बेटा। अब हम मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में देखते हैं कि मुख्तलिफ़ फ़ील्ड प्रॉपर्टीज़ कौन कौन सी हैं बेटा। तो सबसे पहली जो फ़ील्ड प्रॉपर्टीज़ है वो आपका, आपके पास फ़ील्ड साइज़ है बेटा। फ़ील्ड साइज़ के लिहाज से हमारे पास क्या है कि हम ये जो है हमारे टेक्स्ट के ऊपर भी अप्लाई होती है, नंबर के ऊपर भी अप्लाई होती है। यहाँ पे हमारे पास क्या है, आपके पास बाकी जो आपके पास हैं उनके अंदर चंद एक डाटा टाइप्स के अंदर भी इस्तेमाल होती है बेटा। तो टेक्स्ट के अंदर हमारे पास और नंबर के अंदर इसका इस्तेमाल किस तरीके से होता है बेटा। तो नंबर के अंदर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे फ़ील्ड साइज़ के अंदर इंतखाब कर सकते हैं हमारे पास मुख्तलिफ़ जो ऑप्शन हैं उनके में से अपनी मर्ज़ी की ऑप्शन का बेटा। वो जो ऑप्शन है वो कौन कौन सी हैं वो हम देखते हैं बेटा। यहाँ पे हम टेबल बना रहे थे तो यहाँ पे अब आपको सारी नज़र आ रही होंगी बेटा। तो वो हमारे पास क्या है, बाइट है, इंटीजर है, लॉन्ग इंटीजर है बेटा। तो अगर हमने कोई भी डाटा आपने महफूज करना है किस किस्म का, आपने छोटी मिकदारों को, तो फिर हम बाइट ले लेंगे। अगर हमारे पास बड़े अदाद होंगे तो फिर हम क्या करेंगे, इंटीजर ले लेंगे। अगर बहुत बड़ी मिकदारें हैं तो फिर हम लॉन्ग इंटीजर ले लेते हैं। अगर इशारिया वाला डाटा है तो उसके लिए सिंगल, डबल और डेसिमल का इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए रेप्लिकेशन आईडी का भी बगैर इशारिया वाली वैल्यूज के लिए इस्तेमाल किया जाता है बेटा। हम फ़र्ज़ किया हम रोल नंबर जो लेना चाह रहे हैं वो क्या है, बाइट्स किस्म का बेटा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, फील्ड साइज को आपने यहाँ पे नंबर के लिहाज से आपने बाइट ले लिया। अब हम किसी टेक्स्ट की फील्ड प्रॉपर्टीज के लिहाज से देखते हैं बेटा। तो यहाँ पे टेक्स्ट की फील्ड साइज भी होती है बेटा। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, फील्ड साइज के अंदर करेक्टर्स की तादाद। तो यहाँ पे आपके पास जो नेम है वो आपके पास फर्ज किया तीस करेक्टर्स के ऊपर मुश्तमिल हो सकता है। तो ये हमने फील्ड साइज इसका तीस कर दिया। यहाँ पे आपके पास फादर नेम है वो असल में हम इसके भी हम क्या कर देते हैं, थर्टी करेक्टर कर देते हैं बेटा। क्लास जो है आपके पास हम कहते हैं कि हमारे पास क्या है, दस करेक्टर्स के ऊपर मुश्तमिल होती है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होती, तो हमने यहाँ पे टेन ले लिया बेटा। तो यहाँ पे आपके पास जो डेट एंड टाइम है, आपके पास डेट ऑफ बर्थ है, तो उसके लिहाज से हम देखते हैं यहाँ पे आपके पास फील्ड साइज नहीं होता बेटा। सी एन आई सी हम स्टोर करना चाह रहे हैं तो वो आपके पास क्या है, टोटल जो उसके अंदर करेक्टर्स होते हैं यहाँ पे हमारे पास है। अगर कोई भी आपके पास सी एन आई सी हो तो उसके अंदर हमारे पास टेक्स्ट किस्म का है, तो यहाँ पे उसका फील्ड साइज हम कहते हैं कि अगर पंद्रह करेक्टर्स हैं, चौदह होते हैं, उसके अंदर डैशेज आती हैं बेटा, हम उसके अंदर टोटल क्या कर देते हैं, सिक्सटीन करेक्टर्स कर देते हैं। उसके बाद हम एड्रेस जो है, एड्रेस के अंदर हम टेक्स्ट की बजाय हम इसकी डाटा टाइप कौन सी ले लेते हैं, मेमो ले लेते हैं बेटा। तो हम ज़्यादा डिटेल के साथ भी, तो मेमो का आपके पास फील्ड साइज नहीं होता बेटा। तो फील्ड साइज प्रॉपर्टीज के बारे में हमने देखा कि फील्ड साइज हम क्या कर सकते हैं, नंबर्स के ऊपर, ऑटो नंबर्स के ऊपर, और बाकी जो हैं आपके पास फील्ड्स हैं टेक्स्ट के ऊपर हम अप्लाई कर सकते हैं बेटा। दूसरी जो हमारे पास हैं यहाँ पे जो फील्ड प्रॉपर्टीज है बेटा, वो है आपके पास फॉर्मेट।
तो फॉर्मेट से पहले हम क्या करेंगे, कैप्शंस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जब भी हम डाटा दाखिल करते हैं बेटा, तो ये जो आईडी है ऊपर जब हम इस टेबल को स्टोर कर लेंगे तो यहाँ पे आपके पास क्या होगा, जब हम डाटा दाखिल करने जाएँगे तो वहाँ पे क्या लिखा हुआ नजर आएगा, आईडी ही नजर आएगा। वहाँ पे क्या नजर आएगा, आईडी ही। हम इस टेबल को क्या कर देते हैं, सेव कर लेते हैं। यस, किस नाम से, टेबल वन के नाम से, या जो भी नाम देना चाहें। हमने स्टूडेंट का टेबल है तो इसको हम क्या नाम देते हैं, स्टूडेंट। प्राइमरी की हमें ज़रूरत नहीं है, हम नहीं डिफाइन करते। तो इस स्टूडेंट को जब हम डाटा दाखिल करने के लिए ओपन करते हैं बेटा, तो यहाँ पे आप ज़रा गौर से देखें तो यहाँ पे आपके पास क्या है, आपके ऊपर जो है यहाँ पे फील्ड्स के जो नाम दिए थे वो वैसे ही नज़र आ रहे हैं बेटा। तो यहाँ पे जो आईडी है वो एक प्रॉपर नाम नहीं है, तो हम क्या करना चाह रहे हैं, इसके लिए एक प्रॉपर नाम लेना चाह रहे हैं। तो अगर हम इसको दोबारा डिज़ाइन व्यू में ओपन करते हैं बेटा, तो यहाँ पे हम आईडी के अंदर अगर आपके पास आईडी फील्ड्स को हमने मुंतखब किया है तो आईडी के जो फील्ड्स है उसके अंदर हम क्या करेंगे, अगर कैप्शन प्रॉपर्टीज़ के अंदर हम यहाँ पर अब यहाँ पे आपके पास क्या है, आईडी फील्ड को मुंतखब करके उसकी कैप्शन प्रॉपर्टी के अंदर जाकर हम यहाँ पे स्टूडेंट नेम क्या देते हैं बेटा, यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, स्टूडेंट नेम। तो यहाँ पे अगर और भी कोई ऐसी फील्ड्स है जिसके अंदर आपके पास है, मसलन डी ओ बी लिखा हुआ है बेटा, तो इसकी जो हम क्या करना चाह रहे हैं, कैप्शन को तब्दील करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, डेट ऑफ बर्थ के लिहाज से हमारे पास हम क्या करना चाह रहे हैं, उसकी कैप्शन को तब्दील करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के लिहाज से जो कैप्शन होगी वो असल में हम क्या करना चाह रहे हैं, डेट ऑफ बर्थ लिखना चाह रहे हैं बेटा। तो असल में जब हम किसी फील्ड के नाम की बजाय वहाँ पर डाटा एंटर करते हुए उस कैप्शन को इस्तेमाल करना चाहें तो हम क्या करते हैं, एक मखसूस नाम को, मुतबादिल नाम को, तो फिर हम क्या करते हैं, कैप्शन को इस्तेमाल करते हैं। हमने दो फील्ड्स के ऊपर कैप्शन लगाई, तो आइए देखते हैं कि आया इनका जब हम डाटा दाखिल करते हैं वहाँ पे वैसे ही जाहिर होती हैं या नहीं होती बेटा। तो हम यहाँ पे डाटा दाखिल करने के लिए खोलते हैं, तो जैसे हमने खोला तो आप देख रहे हैं बेटा यहाँ पे जो आपके पास स्टूडेंट था, वो आपके पास आईडी था, वो किस नाम से जाहिर हो रहा है, स्टूडेंट नेम के लिहाज से, और जो डी ई ओ बी नाम से फील्ड है वो आपकी डेट ऑफ बर्थ के लिहाज से जाहिर हो रही है बेटा। हम स्टूडेंट आईडी दाखिल करते हैं बेटा वन। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, अपना नाम लिख देता हूँ शहजाद सत्तार। यहाँ पे मैंने नाम लिख दिया बेटा, थर्टी करेक्टर्स से काम था, टोटल जो लेंथ है। तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे फादर नेम, यहाँ पे क्या किया, वो फादर नेम आ गया। क्लास जो है मैं कहता हूँ एम एस सी एस। उसके अलावा डेट ऑफ बर्थ जो है, जो भी आप लिखना चाहें तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ लिख सकते हैं। तो यहाँ पे तो हम क्या करेंगे, जो भी आपने डेट ऑफ बर्थ लिखनी है वो आप डेट ऑफ बर्थ जो सी एन आई सी है वो लिखेंगे। एड्रेस जो है हम क्या कर देते हैं, एड्रेस भी लिख देते हैं बेटा। तो यहाँ पे हम जब एक रिकॉर्ड दाखिल करते हैं तो अब हम मज़ीद देखते हैं कि हमारे पास फील्ड प्रॉपर्टीज़ कौन कौन सी होती हैं और उसे किस तरीके से लागू किया जा सकता है बेटा। फील्ड प्रॉपर्टीज़ के अंदर दूसरी जो हमारे पास फील्ड प्रॉपर्टी है बेटा, डिज़ाइन व्यू के अंदर इसी टेबल के ऊपर मजीद हम देखते हैं तो यहाँ पे हमें नीचे फॉर्मेट नज़र आ रही है। तो यहाँ पे हमारे पास जो नेम है बेटा उसको हम क्या करना चाह रहे हैं, फॉर्मेट करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे फॉर्मेट के अंदर हमारे पास अगर टेक्स्ट के लिहाज से है बेटा, टेक्स्ट के लिहाज से हम यहाँ पे ग्रेटर देन लगा देते हैं। क्या लगाया है, ग्रेटर देन। तो यहाँ पे आपके पास टेक्स्ट के ऊपर हम क्या कर देते हैं, अगर ग्रेटर देन लगा देते हैं तो क्या होगा, तो इसे सेव कर लेते हैं और हम इसको ओपन करते हैं। तो यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा जो डाटा है वो किसमें नजर आ रहा है, कैपिटल्स के अंदर। अब मैं एक और स्टूडेंट यहाँ पे दाखिल करता हूँ, उसका रोल नंबर क्या कर देते हैं, ट्वेंटी। तो यहाँ पे आपके पास क्या है, यहाँ पे हम कहते हैं कि उसका नाम क्या है, सादी शाह है। तो यहाँ पे आप जैसे ही लिखते हैं तो यहाँ पे आपने वहाँ पे कैपिटल लगाया था ग्रेटर देन साइन, तो हम कहते हैं कि इस इनके फादर का नाम क्या है, मसूद है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इसको इस्तेमाल कर सकते हैं बेटा। तो यहाँ पे इस तरीके से हम कोई भी आप डाटा दाखिल कर सकते हैं बेटा। अगर वहाँ पे फॉर्मेट के अंदर ग्रेटर देन लगाते हैं तो वो क्या करेगा, आपको कैपिटल जाहिर करेगा। हम दोबारा देखते हैं और फील्ड प्रॉपर्टीज कौन कौन सी हैं और उनका इस्तेमाल क्या है। तो यहाँ पे फॉर्मेट के लिहाज से अगर ग्रेटर देन की बजाय लेस देन लगा देंगे तो वो क्या करेगा, यहाँ पे हमारे पास जो भी हम डाटा दाखिल करेंगे उसे स्मॉल अल्फ़ाबेट्स के अंदर जाहिर करेगा। लेकिन वहाँ पे डाटा टाइप हमने कौन सी ली है, टेक्स्ट के लिहाज से। अगर हमारे पास टेक्स्ट के लिहाज से और भी डिफरेंट फॉर्मेट्स के लिहाज से हम तयन कर सकते हैं, मसलन सी एन आई सी है तो सी एन आई सी जो होता है हमारे पास क्या होता है, टेक्स्ट किस्म का होता है। तो हम उसके फॉर्मेट को बताना चाह रहे हैं बेटा, वहाँ पे हम उसके फॉर्मेट के बारे में बताना चाह रहे हैं कि वो किस किस्म का होगा। तो हम कहते हैं कि आपके पास क्या होता है, सी एन आई सी किस किस्म का होता है, हमारे पास मुख्तलिफ करेक्टर्स होते हैं। तो यहाँ पे वो, आपके पास फॉर्मेट जो होता है वो आपको डाटा को दिखाने में मदद करता है बेटा। तो मसलन डेट एंड टाइम के लिहाज से पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे डेट एंड टाइम के लिहाज से हमने इसका हमारे पास क्या है फॉर्मेट अगर मुंतखब करते हैं बेटा, तो यहाँ पे फॉर्मेट के लिहाज से हम अपनी मर्जी से जो फॉर्मेट मुंतखब करेंगे उसी लिहाज से डाटा आपका जाहिर होगा। हम चाहे दाखिल जिस तरीके से भी करें उसका आपके पास, तो चाहे स्लैश के साथ जाहिर दाखिल करेंगे, चाहे जिस तरीके से भी, तो वो क्या करेगा, हम जो अंदाज मुंतखब कर लेंगे उसी के लिहाज से हमें डाटा डेट एंड टाइम को जाहिर करेगा। हम इसको करके देखते हैं बेटा। तो यहाँ पे हमने क्या किया, इसका फॉर्मेट जो है हमने लॉन्ग डेट ले लिया बेटा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, डेट ऑफ बर्थ जो है वो दूसरे फॉर्मेट के अंदर जो दाखिल की थी उसको हम देखते हैं, तो आया वो उस फॉर्मेट में तब्दील हो गई है बेटा। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे आपके पास क्या है, जो भी डेट है वो तब्दील हो गई है। हम कहते हैं कि इसकी जो क्लास है वो क्या है, एम कॉम है बेटा। इसकी जो डेट ऑफ आपके पास है तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करते हैं, मंथ दाखिल करते हैं। जब भी डेट का जो फॉर्मेट है मेरे कंप्यूटर के अंदर इस वक्त, वो आपके पास क्या है कि आपके पास सबसे पहले मंथ आ रहा है। ये नीचे आप ज़रा गौर से देखेंगे तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पे आप जो फॉर्मेट यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए बेटा, तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे असल में क्या है हमारे पास है, ये फॉर्मेट है उसके अंदर। तो हमारे पास क्या है, आज 11 दिसंबर है, तो उसके लिहाज से हमारे पास क्या है, पहले मंथ, फिर डे और फिर ईयर। हम इस फॉर्मेट को तब्दील कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम उसको तब्दील कर लें तो वो क्या करेगा, उसी के लिहाज से हमें दिखाएगा बेटा। वहाँ पे हम जो दाखिल कर रहे हैं वो उसी फॉर्मेट के लिहाज से है। तो हम क्या करते हैं, एक आदमी है, उसकी आपके पास क्या है, डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे 12, आपके पास क्या है, मंथ कौन सा है, मार्च है। तो यहाँ पे हमने मार्च कर दिया। तो आपके पास क्या है, स्लैश लगा के उसके बाद महीना लिखना है ट्वेल्व नाइनटी नाइनटी बेटा। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, चाहे हम फॉर्मेट स्लैश के साथ या डैश के साथ जैसे भी लिखें, जैसे हमने लिखा तो क्या होगा, उस अंदाज के साथ तब्दील हो जाएगा। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, फॉर्मेट वहाँ पर लागू कर सकते हैं। अब हम आगे टेक्स्ट के ऊपर देखते हैं कि डेट एंड ये जो फॉर्मेट प्रॉपर्टी है टेक्स्ट के ऊपर भी लागू की जा सकती है, उसे किस तरीके से टेक्स्ट के ऊपर लागू किया जा सकता है, तो उसके बारे में हम बात करते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर फॉर्मेट की। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, फॉर्मेट के अंदर हम शनाख्ती कार्ड का जो फॉर्मेट है वो यहाँ पे लिख देते हैं बेटा। तो शनाख्ती कार्ड का हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर जो फॉर्मेट होता है मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ होता है। पाकिस्तान के अंदर जो फॉर्मेट है वो क्या है, आपके पास फाइव करेक्टर्स आते हैं और उसके बाद डैश आ जाती है, उसके बाद सेवन करेक्टर्स आ जाते हैं और उसके बाद डैश और उसके बाद क्या आता है, सिंगल करेक्टर आ जाता है। तो वो आपका सी एन आई सी नंबर होता है बेटा। तो अब हम जो भी डाटा दाखिल करेंगे तो उसके अंदर क्या करेगा, ये डैशेस खुद ब खुद दाखिल कर देगा। हम इसे करके देखते हैं, जो हमने पर्सन वहाँ पे शामिल किए हैं वहाँ पे उनका शनाख्ती कार्ड देकर देखते हैं बेटा। यहाँ पे हम क्या करते हैं, आप एक डाटा है तो इसका शनाख्ती कार्ड नंबर वन टू थ्री, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आपको नजर आ रहा है। यहाँ पे one two three four five, तो यहाँ पे फाइव के बाद हम क्या करते हैं, कोई डैश लगाई है, नहीं लगाई, तो बगैर डैश के हमने फिर सेवन करेक्टर्स फिर वन लिखा बेटा। अब हमने जैसे ही एंटर किया बेटा तो यहाँ पे हम देख रहे हैं बेटा, तो जो डैशेज हैं वो क्या हैं, खुद ब खुद आ गई हैं। फील्ड का साइज देखने के लिए हम थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं बेटा। तो इस तरीके से वो जो फॉर्मेट हमने बताया है तो वो क्या करेगा, हमें बताया गया फॉर्मेट के मुताबिक हमें जाहिर करेगा बेटा। तो हम फॉर्मेट के जरिए फॉर्मेट बता सकते हैं, लेकिन इसने हमारी मदद नहीं की बेटा जब हम यहाँ पे डाटा दाखिल कर रहे थे। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है कि जब हमारे पास एक यहाँ पे प्रॉपर्टी है इनपुट मास्क तो यहाँ पे इनपुट मास्क के अंदर हम इसी के सी एन एस सी को ही देख लेते हैं टेक्स्ट के लिहाज से। अगर हम इनपुट मास्क के अंदर यही चीज़ लिख देते हैं बेटा तो इनपुट मास्क क्या करता है? हमें मदद करता है डाटा दाखिल करने में। तो यहाँ पे जो भी आपके पास फ़ोन नंबर है, उसका एक मखसूस फॉर्मेट होता है। तो वहाँ पे हम क्या करना चाह रहे हैं? आप फ़ोन नंबर दाखिल करना चाह रहे हैं। यहाँ पे हम क्या करते हैं? एक नया रिकॉर्ड दाखिल करते हैं। तो यहाँ पे आपके पास क्या है? रोल नंबर फोर है। तो यहाँ पे हमने कहा वो रोल नंबर फोर जो है, जो आपके पास क्या है? अब्बास है। तो यहाँ सॉरी तो यहाँ पे हम क्या करते हैं? टैब के ज़रिए हम क्या करते हैं? अब्बास। तो यहाँ पे आपके पास क्या है? हम फादर्स नेम स्टार क्लास क्या है? एम एस बी एस हमने उसके कर दी। और यहाँ पे उसकी डेट ऑफ़ बर्थ हम उसे छोड़ देते हैं बेटा। और यहाँ पे हम क्या करते हैं? उनका शिनाख्ती कार्ड नंबर। तो यहाँ पे हमें क्या करता है? वो फॉर्मेट पहले से ज़ाहिर करता है कि आपने किस किस्म का डाटा दाखिल करना है। तो यहाँ पे हम जब डाटा दाखिल करेंगे तो उसके लिहाज से हम क्या कर सकते हैं? यहाँ पर ये चीज़ काबिल ज़िक्र है कि जब भी हम बात करते हैं कि इनपुट मास्क की तो इनपुट मास्क के अंदर हम बहुत सारे सिंबल्स को इस्तेमाल करते हैं बेटा। तो वहाँ पे हम ज़ीरो से अगर हम क्या करते हैं, ज़ीरो अगर आपके पास लिखा हो तो ज़ीरो का मतलब क्या है कि यूज़र को एक डिजिट लाजमी तौर पर ज़ाहिर करना चाहिए। अगर नाइन लिखा हुआ है बेटा तो उसका मतलब ये है कि यूज़र क्या कर सकता है, डिजिट इंटर कर सकता है। तो वहाँ पे मस्ट है, लाजमी तौर पे इंटर होना चाहिए। अगर हम नाइन नाइन है तो इसका मतलब है कि यूज़र क्या कर सकता है, एक डिजिट दाखिल कर सकता है। हैश जो है वो असल में किस लिए इस्तेमाल होता है, कोई भी डिजिट के लिए या फिर स्पेस के लिए या फिर आपके पास प्लस और माइनस साइन के लिए। इसके अलावा आपके पास इसको हम क्या कर सकते हैं, ब्लैंक के ज़रिए भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एल जो है वो असल में क्या है, लेटर्स के लिए बेटा। क्वेश्चन मार्क जो है असल में क्या है, यूज़र इसके अंदर करेक्टर इंटर कर सकता है बेटा या लेटर इंटर कर सकता है। वहाँ पे अगर ए लिखा हो तो ये क्या है हमारे पास डिजिट दाखिल करना है बेटा। तो यहाँ पे ए का क्या मतलब है, लेटर और डिजिट। तो उसके अलावा हमारे पास स्मॉल ए है, तो इसका मतलब है कि क्या कर सकता है, लेटर और डिजिट दाखिल कर सकता है। तो अगर हम एंड साइन लगाएँगे तो यहाँ पे उसका मतलब है कि एदर करेक्टर और स्पेस, और यहाँ पे सी इसका क्या मतलब है, करेक्टर या स्पेस दाखिल करेगा। और आखिर में हमारे पास अगर डेसिमल प्लेसेस वगैरह के लिहाज से है तो डेसिमल एंड थाउजेंड जो प्लेस होल्डर्स हैं वो उसका हम इस तरीके से जाहिर करते हैं बेटा। उसके अलावा हम ग्रेटर देन लगाते हैं तो ये क्या करता है, करेक्टर्स को अपर केस के अंदर तब्दील कर देता है। अगर हम लोअर देते हैं तो इसके लिहाज से साइन ऑफ एक्सप्लेनेशन इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब है कि आखिर में इनपुट मास्क जो है वो असल में क्या करता है, फॉर्म राइट साइड से लेफ़्ट टू राइट तो राइट से लेफ़्ट की बजाय बजाय। तो अगर हम स्लैश लिखते हैं बेटा तो उसके बाद कोई भी चीज़ लिखते हैं तो इसका मतलब है कि वो आपका लाजमी तौर पर वैसे ही डिस्प्ले की जाएगी बेटा। डबल कोट्स के अंदर करेक्टर्स अगर हम लिखेंगे तो इसका मतलब है कि वो जो है आपके पास वो इसी तरीके से ज़ाहिर किए जाएँगे। तो ये जो इनपुट मास्क है, ये बनाने के लिए हमें थोड़ी सी महारत की ज़रूरत होती है तो उसके लिहाज से हम उसको बना सकते हैं। तो इसके बाद हमारे पास जो है मज़ीद प्रॉपर्टीज़ हैं, उसके अंदर हमारे पास क्या है, वैलिडेशन रूल्स है बेटा। तो वैलिडेशन रूल्स और वैलिडेशन टेक्स्ट के लिहाज से हम किसी भी चीज़ के ऊपर रूल्स वगैरह लगा सकते हैं। मसलन हम क्या करना चाह रहे हैं, यहाँ पे आईडी के ऊपर रूल्स लगाना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे हम कह रहे हैं कि हमारे पास जो रोल नंबर होने चाहिए वो क्या होना चाहिए, एक से लेके पचास तक होने चाहिए। तो यहाँ पे हम फ़ील्ड कौन सी ले लेते हैं, स्टूडेंट आईडी। तो यहाँ पे आपके पास क्या है, तो यहाँ पे आपके पास क्या है, स्टूडेंट रोल नंबर। तो यहाँ पे हमने आईडी को हमने क्या कहा, स्टूडेंट रोल नंबर बेटा। तो यहाँ पे हमारे पास वैलिडेशन रूल्स हम कहते हैं कि आपके पास क्या होना चाहिए, उसकी वैल्यू जो होनी चाहिए लेस देन आपके पास क्या है और इक्वल टू फिफ्टी। यहाँ पर हम कहते हैं लेस देन फिफ्टी, इसका मतलब है कि वो वैल्यू क्या हो सकती है, फिफ्टी से कम हो सकती है बेटा। हम इसे क्या करते हैं यहाँ पर, और साथ हम इसी चीज़ को वैलिडेशन टेक्स्ट को कवर करते हैं बेटा। वैलिडेशन टेक्स्ट के ज़रिए हम क्या कर सकते हैं, एक पैगाम लिख सकते हैं कि जिसके ज़रिए हम बता सकते हैं कि हमने किस किस्म की वैल्यू आपने दाखिल करनी है। तो एंटर रोल नंबर यहाँ पे हम कहते हैं कि वन डैश फिफ्टी। तो इसका मतलब है कि हमारा मतलब होगा कि हमने क्या करनी है, एक से लेके पचास तक वैल्यूज दाखिल करनी है। तो हम ये करके देखते हैं आईडी के ऊपर दोनों चीज़ें। तो ये जो चीज़ें हैं वो हम स्टोर कर लेते हैं और इसे ओपन करते हैं डाटा एंटर करने के लिए बेटा। तो यहाँ पे मैं नया रिकॉर्ड एक दाखिल करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, रोल नंबर 55। तो जैसे ही मैंने एंटर किया तो उसने क्या कर दिया, मुझे वहाँ पे रिस्ट्रिक्शन लगा दी। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, वैलिडेशन रूल्स के जरिए गलत डाटा को दाखिल होने से रोक सकते हैं। तो अगर मैंने 23 लिखा तो उसने यहाँ पे मुझे दाखिल करने दिया बेटा। अब हम मजीद आगे चलते हैं बेटा, डिज़ाइन व्यू के अंदर मजीद देखते हैं और यहाँ पे हमारे पास कौन कौन सी फील्ड प्रॉपर्टीज़ हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है कि नेक्स्ट हमारे पास है डेसिमल प्लेसेस के बारे में। तो हम ये जानते हैं कि अगर हमारे पास आपके पास कोई भी आपके पास इस किस्म की वैल्यूज हो जिसके अंदर आपके पास डेसिमल पॉइंट्स हो, तो हम after decimal number of digits हम बता सकते हैं कि कितने डिजिट्स डेसिमल्स के बाद आएंगे। इनपुट मास्क की और कैप्शन की बात कर चुके हैं। उसके बाद है जी हमारे पास वैलिडेशन टेक्स्ट और यहाँ पे आपके पास अगला है रिक्वायर्ड।
अब यहाँ पे रोल नंबर स्टूडेंट का आया, दाखिल किए बगैर रिकॉर्ड हो सकता है बेटा? नहीं तो हम कहते हैं कि यस जी, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, हमें लाजमी तौर पर चाहिए। तो यहाँ पे यस कर देंगे तो इसको दाखिल किए बगैर हम यहाँ पे स्किप नहीं कर सकते बेटा। तो आया रोल नंबर जो है आपके पास इंडेक्स हैं, उसके लिहाज से डाटा को तरतीब देना चाहिए कि नहीं? तो जो फ़ील्ड आपके पास प्राइमरी की होती है बेटा, वो हमने नहीं लगाई थी। अभी हम इसे अगर प्राइमरी की बना लेते हैं तो जो प्राइमरी की होती है बेटा, वो असल में क्या होती है, इंडेक्स होती है। यहाँ पे यस आ गया ना, तो यहाँ पे इसके अंदर क्या आ रहा है आपके पास, नो डुप्लीकेट, कि डुप्लीकेट वैल्यूज नहीं आ सकती। लेकिन यहाँ पे अगर आपके पास अगर कोई भी ले लें तो यहाँ पे हम अगर इंडेक्स प्रॉपर्टी को क्या कर देते हैं, यस कर देते हैं। इंडेक्स के अंदर यस, दो ऑप्शन हैं हमारे पास। थोड़ा सा जूम करके देखते हैं तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, यस डुप्लीकेट ओके और यस नो डुप्लीकेट। तो हमारे शनाख्ती कार्ड डुप्लीकेट हो सकते हैं बेटा, हम कहते हैं कि नो डुप्लीकेट। लेकिन हमारे पास जो रिकॉर्ड्स हैं वो हमने one two three four five ही लिखा था, तो हम वक्ती तौर पे इसे यस डुप्लीकेट ओके कर देते हैं, तो वो डुप्लीकेट अलाउ करेगा, वरना क्या होगा, हमारा डाटा के बारे में वो एतराज़ करेगा कि ये रूल वहाँ पर अप्लाई नहीं हो सकता। तो पहले हम क्या करेंगे, अपने डाटा को तब्दील करेंगे, तो उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, नो डुप्लीकेट कर सकते हैं बेटा। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इसी लिहाज से यहाँ पर नेम के ऊपर हम नो डुप्लीकेट लगा लेते हैं बेटा, कि दो लोगों का एक नाम नहीं हो सकता। हम वही उसको लागू करके देखेंगे कि एक ही नाम का हम यहाँ पे दूसरा शख्स दाखिल करने की कोशिश करेंगे, यस नो डुप्लीकेट जी। तो यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, इसे सेव कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इंडेक्स के लिहाज से तो नाम के ऊपर हमने लगाया है कि हमारे पास डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए। रोल नंबर को तो अभी हमने देख चुके हैं, उसके ऊपर हमने कहा कि स्टूडेंट जो रोल नंबर है वो क्या होना चाहिए, एक से लेकर पचास तक। अब नेम जो है मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अब्बास ही लिखता हूँ बेटा। तो यहाँ पे जैसे ही आपके पास क्या है रिकॉर्ड, हम यहाँ पे आपने जो भी उसका फादर नेम लिखना है वो लिख दिया। क्लास हमने आपने आई कॉम लिख दी या डी कॉम लिख दी, यहाँ पे उसकी डेट ऑफ बर्थ लिख दी। तो यहाँ पे आपके पास क्या है, आपके पास जो भी आपने डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, तो यहाँ पे आपके पास, यहाँ पे हमने डुप्लीकेट ओके किया हुआ है। अब हमारे पास क्या है कि आप वो कह रहा है कि उसके अंदर आपके पास क्या है, यहाँ पे आपने कहा था रिक्वायर्ड है यहाँ पे। या फिर हम क्या करते हैं, एक और काम करते हैं, यहाँ पे रोल नंबर छोड़ देते हैं। वो क्या कर रहे हैं हमें, ये फील्ड जो है असल में प्राइमरी की है, वो नल नहीं हो सकती, तो यहाँ पे वैल्यू देना लाजमी है बेटा। तो यहाँ पे आपने जैसे ही यहाँ पे आपने आपने कोई भी इसके लिहाज से आपने डाटा दाखिल कर दिया तो वो क्या करेगा, उसको उस फॉर्मेट में कन्वर्ट है कर देगा। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, आपने करेक्टर्स जो अलाउड लेंथ है वो असल में क्या है, सिक्सटीन है, तो हमने क्या किया था, उससे एक करेक्टर ज़्यादा दाखिल कर दिया था, तो जिसकी वजह से हमें वो प्रॉपरली प्रॉब्लम कर रहा था बेटा।
अब वो हमारे पास हमने क्या किया है? दो रिकॉर्ड्स को हमने सेम नेम्स को हमने स्टोर कर लिया। तो इस वजह से वो क्या कर रहा है? हमें यहाँ पे प्रॉब्लम दे रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं? तो यहाँ पे हम कहते हैं कि आप एक नाम दूसरा लिख लेते हैं। तो यहाँ पे आपके पास जैसे हम लिखते हैं तो उसने क्या कर लिया? रिकॉर्ड को महफूज कर लिया। तो यहाँ पर इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं? मुख्तलिफ़ फ़ील्ड प्रॉपर्टीज़ लागू कर सकते हैं। तो एक आधी फ़ील्ड प्रॉपर्टीज़ जो मजीद है इसके अंदर, वो हमारे पास रहती है। तो मजीद हम देख सकते हैं। उसके अंदर अलाउ ज़ीरो लेंथ है। तो अलाउ ज़ीरो लेंथ के लिहाज से हम क्या कर सकते हैं कि जब हमने कहा कि एक चीज़ चाहिए हमें तो उसके लिहाज से हम रिक्वायर्ड यस कर दिए बेटा। तो आया उसके जो हमारे पास है ज़ीरो करेक्टर्स के ऊपर मुश्तमिल हो सकती है। तो हम अगर कह देंगे तो इसका मतलब उसकी लेंथ ज़ीरो हो सकती है तो ज़ीरो करेक्टर के ऊपर मुश्तमिल हो सकती है। अगर हम यहाँ पे अलाउड ज़ीरो लेंथ यस कर देंगे तो ज़ीरो लेंथ हो सकती है। नो का क्या मतलब है? ज़ीरो करेक्टर्स के ऊपर मुश्तमिल नहीं हो सकती। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, आपके पास हमने फील्ड्स जो ली है वो आपके पास क्या है, आपके पास उसके ऊपर ये चीज़ें अप्लाई की जा सकती हैं बेटा। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, मुख्तलिफ़ फ़ील्ड प्रॉपर्टीज़ लागू कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि इस लेक्चर्स में आपने बहुत सारी चीज़ें सीखी होंगी। तो इसी के साथ बाकी चीज़ें मज़ीद एक्सेस के बारे में जानने के लिए और बाकी जो चीज़ें हैं जानने के लिए इसी ट्यूटोरियल्स को देखते रहिए। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर के साथ फिर हाज़िर होंगे। तो उस वक्त तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। अपने जो क्वेश्चंस हैं वो व्हाट्सएप ग्रुप में लाजमी तौर पे भेजिएगा ताकि अगर और भी कोई चीज़ें हों तो उनको सॉल्व किया जा सके। हमारे साथ जुड़े रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। ओके जी, अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। नेक्स्ट चैप्टर के अंदर हम नई मज़ीद चीज़ें सीखेंगे।